नमस्कार दोस्तों, आप सबका हमारे हिंदी ज्ञान बोध चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, हम previous year question paper की Chapter wise series कर रहे थे, तो आज के वीडियो लेक्चर में हम भक्तिकालीन काव्य पंक्तियों से संबंधित पूछे गए 2004 से 2019 तक के प्रश्न करेंगे। इस वीडियो से पहले हमने भक्ति काल के ऊपर अनुक्रम से संबंधित प्रश्न के ऊपर वीडियो लेक्चर किया, उसके बाद सुमेलित पर वीडियो लेक्चर किया, फिर भक्तिकालीन के वन लाइनर के ऊपर हमने वीडियो लेक्चर किया और आज के वीडियो लेक्चर में हम भक्ति काल के काव्य पंक्तियों के ऊपर आज का ये वीडियो लेक्चर है। अगर आपने इन सारे वीडियो को नहीं देखा है तो अगर आप देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं, मैंने उसकी अलग से प्लेलिस्ट बना दी है। तो आज के वीडियो लेक्चर का चलिए पहला प्रश्न करते हैं। प्रभु जी तुम चंदन हम पानी किसकी पंक्ति है? दिसंबर 2006 का प्रश्न है। तो मैंने इसके उत्तर साथ में लगा दिए हैं और साथ में मैं इनके विकल्प भी नहीं पढ़ूंगी क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है। मैं चाहती हूँ कि आपको छोटे से वीडियो में ज़्यादा कंटेंट मिल जाए। तो चलिए इसका जो सही उत्तर है रैदास। अगला प्रश्न, आवत जात पनहिया टूटी बिसरी गयो हरि नाम, यह पंक्ति किस कवि की है? जून 2006 का प्रश्न है, तो ये कुंभन दास की है। अगला प्रश्न, केशव कही न जाए का कहिए, देखत तब रचना विचित्र अति, समुझी मन ही मन रहिए, किस कवि की पंक्तियां हैं? जून 2008 का प्रश्न है, तो ये केशव दास की पंक्तियां हैं। इन पंक्तियों को एक जगह संग्रहित करने का मेरा मकसद यही है कि आप देखें किस तरह के काव्य पंक्तियों में से प्रश्न पूछे जाते हैं और आगे पूछे जाएंगे, तो आप इनको नोटिस करिएगा। तो चौथा प्रश्न है, बसो मेरे नैनन में नंदलाल किसकी पंक्ति है? जून 2010 का प्रश्न है, तो ये मीराबाई की पंक्ति है। अगला प्रश्न, अब लो नसानी अब ना नसे हो किसकी उक्ति है? दिसंबर 2010 का प्रश्न है, तो ये कबीर दास की। अगला प्रश्न, काशी में हम प्रगट भये रामानंद चेताए किसकी पंक्ति है? जून 2010 का सॉरी 11 का प्रश्न है, तो ये कबीर दास जी की है। अगला, हरि रस पिया जानिए जे कबहू न जाए खुमार, मेमता घूमत फिरे नहीं तन को सार, इस काव्य पंक्ति के कवि कौन है? जून 2012 का प्रश्न है, तो ये कबीर दास जी की पंक्ति है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित काव्योक्ति तुलसी की किस रचना से है? जून 2012 का प्रश्न है। श्रुति सम्मत हरिभक्ति पथ संजुत विरति विवेक, तो ये पंक्ति किसकी है? तो ये तुलसीदास की ही है, लेकिन रामचरितमानस से ली गई है ये पंक्ति। अगला प्रश्न, धिक धाये तुम यो हनाहूत, धो दिया श्रेष्ठ कुल धर्म धूत, राम के नहीं काम के सूत कहलाए, उपर्युक्त काव्य पंक्तियों का संबंध किस काव्य रचना से है? जून 2012 का प्रश्न है। तो ये तुलसीदास की पंक्ति है। अगला प्रश्न, हेरी महा तो दर्द दीवानी, महारा दर्द न जाने कोई, उक्त पंक्ति किसकी है? दिसंबर 2012 का प्रश्न है। तो ये मीराबाई की पंक्ति है। मांगी के खेबो मसीत के सोएबो, लेबो को एक न देबो को दोऊ, पंक्ति का संबंध तुलसीदास की किस रचना से है? दिसंबर 2012 का प्रश्न है। तो ये कवितावली से है। अगला प्रश्न, यह काव्य पंक्ति हिंदू मग पर पाव न रख के का जो बहुते हिंदी बखायु किसकी है? दिसंबर 2012 का प्रश्न है। तो ये नूर मोहम्मद की है। अगला प्रश्न, कबीर कानी राखी नहीं वर्णाश्रम षट दर्शनी किसने कहा है? दिसंबर 2012 का प्रश्न है। तो ये नाभादास का। अगला प्रश्न, सुनिए कथा कौन निर्गुण की, रची पची बात बनावत, सगुन सुमेरु प्रगट देखियत, तुम तृण की ओट दुरावत, यह पंक्ति किसकी है? दिसंबर 2013 का प्रश्न है। तो ये सूरदास की है। अगला प्रश्न, जेई मुख देखा तेई हंसा, सुनी तेही आयु आंसू, पंक्ति भक्ति काल के किस कवि के बारे में है? दिसंबर 2013 का प्रश्न है। तो ये जायसी के बारे में है। दोस्तों, अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रखा है, आप क्लिक होकर डायरेक्ट ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ मैं डेली अपडेट करती हूँ लेटेस्ट न्यूज़, जॉब रिगार्डिंग और स्टडी मटेरियल भी उपलब्ध करवाती हूँ। तो चलिए सत्तारवां प्रश्न करते हैं। कली कुटिल जीव निस्तार, हित वाल्मीकि तुलसी भयो, कथन है दिसंबर 2013 का। यह कथन नाभादास का है। अगला प्रश्न, खेती ना किसान को, भिखारी को ना भीख, बलि बनिक को ना बनीज, ना चाकर को चाकरी, पंक्ति तुलसीदास की किस कृति से संबंध है? दिसंबर 2013 का प्रश्न है। तो तुलसीदास की यह पंक्ति कवितावली से संबंध है। अगला प्रश्न, संतन को कहाँ सीकरी सो काम, आबत जब पनैया टूटी, बिसरही गयो हरिनाम। तो देखिए यहाँ पे इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो है कुंभन दास जी, जून 2013 का प्रश्न है।
बहु बीती थोरी रही सो बीती जाए, हित ध्रुव बेगी विचारी के बसी वृंदावन आए। पंक्तियां किस कवि की है? जून 2013 का प्रश्न है, तो ये ध्रुवदास की है। दोस्तों, आपको इन previous year question paper की जितनी भी काव्य पंक्तियां हैं, चाहे वो आदिकाल की हो, चाहे वो भक्ति काल की या रीति काल की, आधुनिक काल की काव्य पंक्तियां, ये सारी मैं करवाऊंगी। अभी तक मैंने आदिकाल की और ये आज के वीडियो लेक्चर को लेके भक्ति काल के ऊपर इन काव्य पंक्तियों को मैंने करवा दिया है। आगे मैं रीति काल के ऊपर और आधुनिक काल के ऊपर, उसके बाद काव्य पंक्तियों के ऊपर इन लेकर आऊँगी। तो आपको ये सारी पंक्तियाँ ध्यान होनी चाहिए, कम से कम ये पंक्तियाँ तो आपको ध्यान होनी चाहिए। अगला करते हैं, जसोदा कहाँ कहो हो बात, तुम्हारे सुत के कर्तव्य मुँह पे कहत कहे नहीं जात। यह किस कवि की काव्य पंक्तियां हैं? दिसंबर 2013 का प्रश्न है, तो ये चतुर्भुज दास की हैं। अगला प्रश्न, गोरख जगायो जोग, भक्ति भगायो लोग, यह पंक्ति किसकी है? दिसंबर 2013 का प्रश्न है, तो ये तुलसीदास की। यह पंक्ति बहुत महत्वपूर्ण है, 2019 एग्जाम में भी पूछा गया था ये। कर्म जोग पुनि ज्ञान उपासन, सब ही भ्रम भरमायो, श्री वल्लभ गुरु तत्व सुनायो, लीला भेद बतायो। यह कवयोक्ति किसकी है? दिसंबर 2013 का प्रश्न है, तो ये सूरदास की है। अगला प्रश्न, पानी परात को हाथ छुवो नहीं, नैनन के जल सो पग धोए, किस कवि की पंक्तियां हैं? दिसंबर 2014 का प्रश्न है, तो यह पंक्ति नरोत्तम दास की है। अगला प्रश्न, साखी शब्दी दोहरा कही कहनी उपखान, भक्ति निसर्पही अधम कवि निदही वेद पुराण, किस कवि की पंक्तियां हैं? जून 2014 का प्रश्न है, तो ये तुलसीदास की है। अगला प्रश्न, जसोदा कहाँ कहो हो बात, तुम्हारे सुत के कर्तव्य मोह पे कहीं न जात। ये देखिए रिपीट हो रहा है। इन काव्य पंक्तियों के रचयिता कौन है? तो ये चतुर्भुज दास। तो इसीलिए मैं कहती हूँ previous year question paper के कम से कम आपको इन काव्य पंक्तियों को जरूर ध्यान में होना चाहिए। आप इन काव्य पंक्तियों को अपनी डायरी में नोट करके रख सकते हैं और इनको पर डे रिवाइज करेंगे तो आराम से याद हो जाएंगी। जो नर दुख में दुख नहीं माने, सुख स्नेह अरु भय नहीं जाके, कंचन माटी जाने। इन काव्य पंक्तियों के रचनाकार कौन है? दिसंबर 2015 का प्रश्न है, तो ये गुरु नानक देव जी की हैं।
अगला प्रश्न, तुम नीके दुही जानत गेया, चलिए कुंवर रसिक मनमोहन लागो तिहारे पेया। इन काव्य पंक्तियों के रचनाकार कौन है? दिसंबर 2015 का प्रश्न है। तो ये पंक्ति कुंभन दास की है। अगला प्रश्न, सूर समाना चंद में दहूं किया घर एक, यह काव्य पंक्ति किसकी है? जून 2015 का प्रश्न है। तो ये कबीर दास की है। देखते जाइए आपकी क्वेश्चन किस तरह से रिपीट होते हैं और क्वेश्चन सेट करने का तरीका क्या है इन काव्य पंक्तियों को, तो आप देखते जाइए। इसी तरह से आप अपनी Ugc net hindi की तैयारी करेंगे। अगला प्रश्न है, हमन है इश्क मस्ताना हमन को होशियारी क्या, रहे आज़ाद या जग में हमन दुनिया से यारी क्या। इन काव्य पंक्तियों के रचयिता कौन है? जून 2015 का प्रश्न है। तो ये कबीरदास जी की हैं। अगला, कुछ नाही का नाव धरी भरमा सब संसार, साँच झूठ समझे नहीं ना कुछ किया विचार। उपर्युक्त दोहा किस कवि का है? दिसंबर 2015 का है प्रश्न। तो इस, ये इसका जो सही उत्तर हो जाएगा ये है दादू दयाल। कहाँ करो बैकुंठई जाए, जहाँ नहीं नंद जहाँ न जसोदा, नहीं जहाँ गोपी गवाल न गाय। उपर्युक्त काव्य पंक्तियाँ किसकी हैं? दिसंबर 2015 का प्रश्न है। तो ये परमानंद दास की हैं। अगला प्रश्न, गगन हुता नहीं मही हुती, हुते चंद नहीं सूर, ऐसे अंधकार महारचा मोहम्मद नूर। यह दोहा जायसी की किस काव्य कृति का है? दिसंबर 2015 का प्रश्न है। तो ये आखिरी कलाम। अगला प्रश्न, कमल दल नैनी की उन्मानी, बिसरत नाही सखी मो मन ते मंद मंद मुस्कानी। उपर्युक्त काव्य पंक्तियों के रचनाकार कौन है? दिसंबर 2015 का प्रश्न है। तो इस पंक्ति के जो लेखक हैं, रचनाकार हैं, वो रहीम जी हैं। अगला प्रश्न, गोरख जगायो जोग, भक्ति भगायो लोग, यह पंक्ति किसकी है? देखिए फिर से रिपीट हो रहा है, तीसरी बार रिपीट हो रहा है ये। तो ये दिसंबर 2015 का प्रश्न है तुलसीदास जी का। अगला प्रश्न, जहाँ कलह तहाँ सुख नहीं, ये भी रिपीट हो रहा है। देखिए, कलह सुखन को सूल, सभे कलह एक राज में, राज कलह को मूल। इस दोहे के द्वारा किस कवि ने अतीतकालीन चित्तवृत्ति का वर्णन किया है? दिसंबर 2015 का प्रश्न है। तो ये नागरी दास। अगला प्रश्न है, सूर समाना चंद में दहूं किया घर एक, मन का चिंता तब भया कछु पुरबिला लेख। तो इस पंक्तियों के रचनाकार कौन है? जून 2016 का प्रश्न है। तो ये कबीरदास।
हिंदू पूजे देहरा मुसलमान मसीद किस कवि की पंक्ति है? दिसंबर 2016 का प्रश्न है, तो ये नामदेव की। अगला प्रश्न, गिरा अर्थ जल बीची सम कहित भिन्न न भिन्न, बंदो सीताराम पद जिन्हि परम प्रिय खिन, उपयुक्त काव्य पंक्तियां किस कवि की हैं? जून 2016 का प्रश्न है, तो ये तुलसीदास जी की। अगला, रैण गवाई सोई के दिवसु गवाए खाए, हीरे जैसे जन्मू है काउणी बदले जाए, ये काव्य पंक्तियां किस कवि की हैं? तो ये दिसंबर 2016 का प्रश्न है, तो ये गुरु नानक देव जी की। अगला प्रश्न, गुण निर्गुण कहियत नहीं जाके किस कवि की पंक्ति है? दिसंबर 2016 का प्रश्न है, तो ये रैदास जी की। अगला प्रश्न, सखी हो श्याम रंग रंगी देखी बिकाय गई वह मूर्ति सूरत माही पगी, यह पंक्ति किसकी है? जून 2017 का प्रश्न है, तो ये गदाधर भट्ट की है। अगला प्रश्न, वल्लभाचार्य की मृत्यु के बाद किसने कहा था? नवंबर 2017 का प्रश्न है। पुष्टि मार्ग का जहाज जात है तो सो जाको कुछु लेना है सो लेओ, ये विट्ठलनाथ की पंक्ति है। अगला प्रश्न, अच्युत चरण तरंगनी शिव सिर मालती माल, हरि न बनायो सुरसरी कीजो इंदव भाल, इस दोहे के रचनाकार का नाम क्या है? जून 2017 का प्रश्न है, तो इस दोहे के रचनाकार हैं रहीम जी। अगला प्रश्न, सचिव वेद गुरु तीन्ही ज्यों प्रिय बोलही भय आस, राजधर्म तन तीनी कर होई बेगही नास, यह दोहा रामचरितमानस के किस कांड में है? नवंबर 2017 का प्रश्न है, तो ये सुंदरकांड। अगला प्रश्न, माई न होती बाप न होते करम न होता काया, हम नहीं होते तुम नहीं होते कौन कहाँ ते आया, चंद न होता सूर न होता पानी पवन मिलाया, शस्त्र न होता वेद न होता कर्म कहाँ ते लाया, उपयुक्त काव्य पंक्तियां किस कवि की हैं? जून 2019 का प्रश्न है, तो ये नामदेव की। अगला प्रश्न, सर्वव्यापी एक महारा, जाकी महिमा आर न पारा, हिंदू तुर्क का एके करता, एके ब्रह्मा सबन का भरता, के रचनाकार कौन है? दिसंबर 2018 का प्रश्न है, इसके जो सही उत्तर है मलूक दास जी।
सॉरी, आठ का प्रश्न है। तो ये था आज का वीडियो लेक्चर। उम्मीद करती हूँ आप सभी को पसंद आया होगा। तो आज के वीडियो लेक्चर को लेके आपकी फीडबैक क्या है मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसी तरह आप हमारे चैनल के साथ बने रहें। आज के वीडियो लेक्चर में हमने भक्तिकालीन के ऊपर काव्य पंक्तियाँ की। आगे मैं रीतिकाल की काव्य पंक्तियाँ, उसके बाद आधुनिक काल की काव्य पंक्तियाँ, फिर उसके बाद मैं आपको काव्य पंक्तियों के ऊपर वीडियो लेक्चर लेकर आऊँगी। और आगे भी और भी टॉपिक आएंगे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के ऊपर। तो इसी तरह आप हमारे चैनल के साथ बने रहें और वीडियो को एक लाइक कर दीजिए ताकि मुझे पता चले कि आपको वीडियोस पसंद आते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।